केरल में कोरोना के अभी भी सर्वाधिक मामले हैं और आगामी समय में भी यही राज्य सबसे अधिक कोरोना प्रभावित रहेगा। अभी तक कोरोना महामारी के चलते पीएम मोदी कई बड़े निर्णय टाल चुके हैं, किंतु अब समय आ गया है कि वे कड़े निर्णय लें। मोदी सरकार आगामी समय में कोई ऐसा हैरानी भरा भी निर्णय ले सकती है जिसकी आरंभ में बहुत आलोचना किंतु बाद में बहुत प्रशंसा होगी। इस अज्ञात भविष्यवक्ता के अनुसार नवंबर 2021 तक भारत का नव सृजन आरंभ हो जाएगा और यही वह समय होगा जहाँ से भारत के स्वर्णिम युग का शुभारंभ होगा। और अब देखिए कि ये अज्ञात भविष्यवक्ता मोदी जी के विषय में क्या कहते हैं। तो उनके अनुसार नवंबर 2021 के पश्चात पीएम मोदी की मंगल की दशा आरंभ होगी और उसके बाद मोदी एवं उनकी रणनीति को रोकना लगभग असंभव होगा। जनसंख्या नियंत्रण कानून, सामान्य नागरिक संहिता कानून और बहुत से ऐसे देश हित के कानून लोकसभा एवं राज्यसभा में डंके की चोट पर पारित किए जाएँगे। ये वो समय होगा जब आक्रामक मोदी का 2002 का रूप दिखाई देगा। मोदी का रौद्र रूप देखकर संसार स्तब्ध हो जाएगा। इसी के साथ ही साथ केंद्रीय गृह मंत्री श्री AMIT SHAH की कुंडली में भी अगस्त माह से विपरीत दशाएँ समाप्त होने जा रही हैं। इसी के पश्चात मोदी शाह की जोड़ी एक बार पुनः कड़े से कड़ा चौंकाने वाला निर्णय भी ले सकती है। जो लोग महाराष्ट्र एवं बंगाल के घटनाक्रम को देखकर ये सोच रहे हैं कि मोदी को पराजित किया जा सकता है, वे सभी एक बार मुंह की खाएँगे। वर्तमान समय में पीएम मोदी एवं उनकी सरकार के विरुद्ध भ्रामक एवं झूठे समाचार फैलाए जा रहे हैं, किंतु आगामी समय में उसका तोड़ भी पीएम मोदी निकाल लेंगे। मोदी के कड़े निर्णय के आगे विपक्ष भी घुटने टेक देगा। ऐसे तत्वों के विरुद्ध मोदी सरकार कुछ राज्यों में धारा तीन सौ छप्पन का भी प्रयोग कर सकती है, जो देश को बर्बाद करने का षड्यंत्र रच रहे हैं। इसी के साथ शत्रु देशों द्वारा रचे जा रहे षड्यंत्र को भी सार्वजनिक किया जाएगा। कहा यह भी जा रहा है कि जिन षड्यंत्रों के कारण कोरोना की दूसरी लहर फैलाई गई है, उनके नाम भी अब सामने आएँगे। इसी कारण विपक्ष पेगासस मामले को तूल देकर सरकार को घेरना चाह रहा है, किंतु वे नहीं जानते कि जो लोग देश के साथ विश्वासघात कर रहे हैं, मोदी एवं उनकी टीम खोज खोज कर जनता के कटघरे में खड़ा करेगी। कहा यह भी जा रहा है कि कोरोना महामारी कोई महामारी नहीं, बल्कि जैविक युद्ध है, जिसका रहस्य उद्घाटन शीघ्र ही हो सकता है। ये जैविक युद्ध परंपरागत हथियारों से नहीं, बल्कि विषाणुओं के प्रसार द्वारा लड़ा जा रहा है। इसका लक्ष्य विकसित एवं विकासशील देशों को बनाया जा रहा है। तो आगामी समय में पीएम मोदी इन सभी परिस्थितियों से लड़ते हुए एक अपराजेय नेता के रूप में संसार में स्थापित हो जाएँगे। आगामी समय में अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर और मिजोरम में सुरक्षा बलों को काफी सतर्कता बरतनी होगी। देश के पूर्वी और पूर्वोत्तर राज्यों में प्राकृतिक एवं मानव निर्मित आपदाओं के कारण बड़ा नुकसान होने की आशंका जताई जा रही है।
आगामी समय में एक पूर्वी राज्य के बड़े नेता के निधन का भी समाचार मिल सकता है। 2022 के पश्चात भारत विश्व गुरु बनने की दिशा में अग्रसर होगा, जिसे कोई भी देश रोक नहीं पाएगा और यही वो समय होगा जब भारत सर्वोच्च शक्तिशाली देश के रूप में संसार में स्थापित हो जाएगा। तो दर्शकों, भविष्य दर्शन के इस अंक में अभी बस इतना ही। आशा है कि हम आने वाले समय में आपको समय से पूर्व समय की जानकारी अवश्य प्रदान करेंगे। यदि आपको हमारे CHANNEL का कंटेंट अच्छा लगता है तो उसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बहुत शीघ्र ही हम आपकी समस्याओं के निःशुल्क समाधान का प्रयास कर रहे हैं। संभवतः 15 अगस्त से हम इस प्रयास को आरंभ कर देंगे और उसके माध्यम से अखंड मंथन दर्शकों की सेवा में हमेशा तत्पर रहेगा। धन्यवाद अपना बहुमूल्य समय हमें प्रदान करने के लिए। बने रहें हमारे साथ देश की वर्तमान और भविष्य परिस्थितियों के विषय में जानने के लिए। धन्यवाद।